वो पटना के मूल निवासी है। पटना से रूस मेडिकल की पढ़ाई करने गए थे। वहां से एमबीबीएस की डिग्री लेकर वापस पटना लौट आए। पटना लौटने के बाद मरीजों का इलाज किया कुछ समय तक, फिर मन नहीं लगा तो दोबारा रूस चले गए। रूस में जाकर दवाइयों का दुकान किया और जब कमाई अच्छी खासी होने लगी तो कुछ और भी बिजनेस में अपना किस्मत आजमाया। जब वो भी बिजनेस चलने लगे उसके बाद वहाँ के सामाजिक प्रतिष्ठित लोग और कई बिजनेसमैन से भी जान पहचान बढ़ाई। फिर इस जान पहचान बढ़ाने के बाद कई नेताओं से भी इनका मेल जोल बढ़ा। जब नेताओं से मेल जोल बढ़ा फिर एक दिन चुनाव लड़ने का सोचा, चुनाव लड़ा और विधायक भी बन गए। जी हाँ, ये कहानी किसी और के नहीं बल्कि बिहार के सपूत Abhay Singh की है। जी हाँ, वही Abhay Singh जो अभी रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के पार्टी से अभी रूस में विधायक हैं। नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं Bihar InShots और आज हम आपको इस वीडियो में Abhay Singh की ही कहानी के बारे में बताने जा रहे हैं कि आखिरकार Abhay Singh की कहानी क्या है, कौन है वो और कैसे आज वो रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के पार्टी से विधायक हैं। आपने ये तो जान लिया कि वो पटना के रहने वाले हैं, पटना से ही रूस पढ़ाई करने गए थे, एमबीबीएस की डिग्री लेकर लौटे, यहाँ पर इलाज भी किए, लेकिन मन नहीं लगा, रूस चले गए। फिर रूस में कैसे वो विधायक बने? आपको बता दें कि वह भी रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की यूनाइटेड Russia पार्टी के विधायक हैं। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, उनकी पहचान कुछ और भी है। वो भारत और रूस की दोस्ती को मजबूत करने का काम करते हैं। साल 2018 में पुतिन की पार्टी से विधायक बनने वाले Abhay Singh के मुताबिक वो 1990 के दशक में रूस पहुंचे थे। वहां पढ़ाई और बिजनेस करने के बाद अब बहुत सारा कारोबार करते हैं। कुसर्क में रूसी लोगों के बीच वो काफी नामचीन है। अभय के मुताबिक रूस में उन्हें लगता है कि लोग अपनाएंगे या नहीं, लेकिन वहां के लोगों ने न सिर्फ उन्हें अपनाया है बल्कि जब वो कुसर्क की विधानसभा में कुछ बोलने के लिए खड़े होते हैं तो सत्ता पक्ष के साथ विपक्ष के लोग भी ध्यान से उनकी बातें सुनते हैं। अभय ने बिहार से रूस पहुंचकर जो मुकाम हासिल किया है उसकी तारीफ हर तरफ होती है। अभय के कारोबार में कुसर्क में एक मॉल भी है। ये कुसर्क का सबसे बड़ा मॉल है। पुतिन के साथ अपने रिश्तों के बारे में वो ज्यादा कुछ नहीं कहते, लेकिन खुद हैरत जताते हैं कि एक दूसरे मुल्क से आए हिंदी भाषी शख्स पर पुतिन ने भरोसा जताया और उन्हें टिकट दिया। अभय के मुताबिक सोवियत संघ के दिनों से ही भारत के साथ जो रिश्ते थे वे वैसे ही हैं। रूस के लोग अब भी हिंदी रूसी भाई भाई का नारा लगाते हैं। आज भी रूस में हिंदी फिल्मों के पुराने गीतों के अलावा नए गीत भी लोग खूब गाते हैं। अभय ने एक टीवी चैनल से बातचीत में कहा कि ukraine संकट में फंसे भारतीयों की हर हाल में रूस रक्षा करेगा।
उन्होंने कहा कि इस बारे में किसी को शंका नहीं होनी चाहिए और खुद वो रूस के केंद्रीय नेतृत्व से इस मसले पर संपर्क साधे हुए हैं। जी हाँ, ये थी Abhay Singh की कहानी जो पटना के रहने वाले हैं। पटना से रूस वो मेडिकल की पढ़ाई करने गए थे। मेडिकल की पढ़ाई कर एमबीबीएस की डिग्री लेकर वो पटना वापस लौटे। यहाँ पर मरीजों का कुछ समय तक इलाज भी किया, फिर मन नहीं लगा तो वापस रूस चले गए। वहाँ दवाइयों का व्यापार किया, मतलब शुरुआत वहाँ पे दवाइयों का जो दुकान है उससे किया था। उसके बाद जब उनकी कमाई अच्छी खासी होने लगी, उन्होंने और कई तरह के बिजनेस किए। फिर समाज के प्रतिष्ठित लोगों से जान पहचान बढ़ाई, नेताओं से मिले और उसके बाद विधायक बने। और आज वो रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की पार्टी यूनाइटेड Russia पार्टी के विधायक हैं। और उनका कहना है कि ऐसा नहीं है कि भारतीय होने के नाते उनके साथ कुछ मतभेद किया जाता है। जब वो विधानसभा में बोलते हैं तो सिर्फ सत्ता पक्ष के लोग ही नहीं बल्कि विपक्ष भी उनकी बातों को ध्यान से सुनता है। और Abhay Singh की कहानी बस इतनी ही नहीं है, बल्कि वो लगातार भारत और रूस के बीच दोस्ती को मजबूत करने के लिए भी लगातार काम करते रहते हैं। आप Abhay Singh के बारे में क्या राय रखते हैं कि एक बिहारी सपूत कैसे आज रूस में एक विधायक है? आपकी इस बारे में क्या राय है, आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। आप देख रहे हैं Bihar InShots, हमारे साथ बने रहे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।